Hello everyone, welcome to Eternal Study Point. मैं संजय कुमार आज लेकर आया हूँ MODERN HISTORY का वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, आधुनिक भारतीय समाचार पत्रों और पत्रिकाओं का विकास। दोस्तों, इस टॉपिक से किसी न किसी एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलता है, तो बिना देरी किए अपने सेशन को करते हैं स्टार्ट। आधुनिक भारतीय समाचार पत्रों और पत्रिकाओं का विकास। हमारे देश में सबसे पहला प्रकाशित होने वाला पत्रिका थी बंगाल गजट, जिसके संपादक थे जेम्स ऑगस्टस हिक्की। ये एक अंग्रेज अधिकारी थे और यह पत्रिका भी अंग्रेजी माध्यम में छापी गई थी, जो 1780 में प्रकाशित की गई। 1780 में दूसरा पत्रिका आया इंडिया गजट, जिसके संपादक थे बर्नार्ड मेंसिक और पीटर रीड। 1784 में कलकत्ता गजट, जो सरकारी सहायता प्राप्त पत्रिका थी, यह अंग्रेजी माध्यम में छापी गई। 1784 में ओरिएंटल एडवर्टाइजर, जो सरकारी सहायता से प्रकाशित की गई। 1785 में बंगाल जर्नल पत्रिका प्रकाशित की गई, जिसके संपादक थॉमस जॉन्स थे। 1785 में मद्रास कुरियर पत्रिका प्रकाशित की गई, जिसके संपादक हग बॉयड थे। 1790 में बम्बई कुरियर नामक पत्रिका प्रकाशित की गई, जिसके संपादक ल्यूक एस बर्नर थे, जो अंग्रेजी लैंग्वेज में प्रकाशित की गई। 1794 में एशियाटिक मिरर नामक पत्रिका प्रकाशित की गई, जिसके संपादक हार्स के ब्रूस थे और यह अंग्रेजी लैंग्वेज में प्रकाशित की गई। 1795 में बंगाल हरकारू नामक पत्रिका प्रकाशित की गई, जिसके संपादक विलियम हंटर थे। 1795 में इंडिया हेराल्ड नामक पत्रिका प्रकाशित की जाती है, जिसके संपादक हम्फ्रेज थे। 1795 में मद्रास गजट नामक पत्रिका प्रकाशित की जाती है, जिसके संपादक आर विलियम थे। 1796 में दी टेलीग्राफ नामक पत्रिका प्रकाशित की जाती है, जिसके संपादक हॉल मैकेनली थे। 1798 में कलकत्ता मॉर्निंग पोस्ट नामक पत्रिका प्रकाशित की जाती है, जिसके संपादक आर्ची वाल्ड थे। 1801 में मिशनरी हेराल्ड नामक पत्रिका प्रकाशित की जाती है, जिसके संपादक टी आर्मस्ट्रांग थे। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।